नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. एक बार फिर से सुर्खियों में आ चुकी हैं सिराथू सीट से विधायक महिला नेता pallavi patel. जी हां, pallavi patel हाल ही में कौशाम्बी पहुंची, दो दिवसीय दौरे पर वह नजर आई और वहां पर पहुंचकर उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya पर उन्होंने जमकर निशाना साध दिया। जैसा कि हमने आपको बताया ही बीती पिछली रिपोर्ट में कि pallavi patel किस तरीके से यहाँ पर आ, कुछ आ, कार्य को लेकर अपनी नाराजगी को जाहिर करती हुई नजर आई हैं और मांग यहां तक करती हुई नजर आई कि उप मुख्यमंत्री नैतिकता से अपने कार्य को निभाते हुए, जिम्मेदारियों को निभाते हुए इस पद से इस्तीफा दे दें। इस तरीके से उन्होंने मांग की। लेकिन जहां एक तरफ pallavi patel ने उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya पर जमकर निशाना साधा है, वहीं दूसरी ही तरफ pallavi patel की मुश्किलें कम होने का नाम तक नहीं ले रही हैं। जी हां, pallavi patel इस वक्त तमाम बड़ी दिक्कतों का सामना करती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि सिराथू सीट से विधायक pallavi patel हाल ही में एसपी से मिलने पहुंची और उस दौरान उन्होंने ओवरलोडिंग और पुलिस के द्वारा जनता को परेशान करने के मुद्दे पर अपनी बात रखी थी। लेकिन दूसरी ही तरफ उन्होंने कहा कि वह कौशाम्बी में फैले भ्रष्टाचार के मुद्दे को विधानसभा सत्र में उठाएंगी। चुनाव आयोग द्वारा नोटिस मिलने के सवाल पर वह कहती हैं कि उन्हें कोई भी नोटिस नहीं मिला है। दरअसल आपको बता दें कि दो दिवसीय दौरे पर पहुंची pallavi patel ने जमकर निशाना साधा keshav prasad maurya पर। लेकिन दूसरी ही तरफ यहां पर pallavi patel कुछ विवादों के चलते भी सुर्खियों में बनी हुई है। मालूम हो कि pallavi patel पर चुनाव में नामांकन पत्र में अपने खिलाफ दर्ज आपराधिक मुकदमे की जानकारी छिपाने का आरोप है। सिराथू के दिलीप पटेल की इसी शिकायत पर निर्वाचन आयोग से की गई थी और इसका संज्ञान लेते हुए उनसे जवाब भी मांगा था। इतना ही नहीं, आपको ये भी बता दें कि इसके खिलाफ pallavi patel ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और कोर्ट ने pallavi patel से कहा कि आप निर्वाचन आयोग की नोटिस का जवाब दें, हम इस स्टेज पर मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। मीडिया से बातचीत करते हुए pallavi patel ने साफ तौर पर कह दिया कि मैं निर्वाचित हूं, जनता ने मुझे वोट देकर निर्वाचित किया है, मुझे निर्वाचन का सर्टिफिकेट मिला है, बाबा से रोज कुछ ना कुछ रोड़े आते रहते हैं। इन सब चीजों को दरकिनार करते हुए जब तक वह सिराथू और कौशाम्बी में है, कोई कितने भी रोड़े लाए वह जनता के हर मुद्दे को उठाती रहेंगी। वहीं चुनाव आयोग के नोटिस का जवाब देने के सवाल पर उन्होंने कहा, मैं अभी तक ऐसी कोई भी नोटिस प्राप्त नहीं की हूं। इस तरीके से pallavi patel ने खुलकर अपनी बात रखी। मालूम हो कि pallavi patel को अब तक इस मामले में राहत नहीं मिली है। आ, देखा जाए तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय ने राज्य निर्वाचन आयोग के नोटिस के खिलाफ pallavi patel पर अर्जी पर सुनवाई से इनकार कर दिया और कोर्ट ने pallavi patel से कहा कि आप निर्वाचन आयोग की नोटिस का जवाब दें, हम इस स्टेज पर इस मामले में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेंगे। फिलहाल देखा जाए तो pallavi patel यहां पर अपनी विधायकी को लेकर काफ़ी ज़्यादा तमाम बड़े विवादों का सामना कर रही हैं। जिस तरीके से सपा के वरिष्ठ नेता आजम खान तमाम दिक्कतों का सामना करते हुए नजर आए, उनकी मुश्किलें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई और हेट स्पीच मामले में वह बुरी तरीके से फंसते हुए नजर आए और कोर्ट ने उन्हें तीन साल तक की सजा सुना दी। विधानसभा से उनकी सदस्यता रद्द की जा चुकी है और आने वाले समय में लंबे वक्त तक वह चुनाव तक नहीं लड़ सकते हैं। ऐसे में देखा जाए तो pallavi patel भी यहाँ पर तमाम बड़ी दिक्कतों का सामना करती हुई नजर आई, उनकी विधायकी इस वक्त खतरे में पड़ी हुई है। देखना होगा कि आगे चल के pallavi patel किस तरीके से इन दिक्कतों का सामना करती हैं और कोर्ट का क्या कुछ फैसला इस पर आता है। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।